Good morning everyone, welcome to Exam Orbit classes. तो कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे और आप सभी की तैयारी भी बहुत अच्छी चल रही होगी। तो फ्रेंड्स, आज है 30 जनवरी और आज के इस सेशन में 30 जनवरी से बनने वाले सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करेंगे। अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये क्लास आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाली है, तो एक बार आप सभी क्लास को शेयर कर देंगे। सेशन को स्टार्ट करने से पहले आप सभी के लिए एक सवाल है जिसका आंसर आपको देना है कमेंट्स बॉक्स में। नाटो सैन्य समिति के पूर्व अध्यक्ष पेटर पावेल किस देश के राष्ट्रपति बने हैं? चेक गणराज्य, फ्रांस, इजराइल या फिर ईरान? इस सवाल का आंसर आपको मिलेगा क्लास के लास्ट में। तो चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं और डिस्कस करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन। दिल्ली के मुगल गार्डन का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जिसके आगामी परीक्षा में पूछे जाने की संभावना है। तो मुगल गार्डन जो कि दिल्ली के राष्ट्रपति भवन में स्थित है और इसका नाम बदलकर अमृत उद्यान कर दिया गया है, ये आप सभी अच्छे से याद कर लेंगे। साथ ही में आप सभी को ज्ञात होगा कि जो राजपथ है, राजपथ का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है, तो कर्तव्य पथ कर दिया गया है। ये पॉइंट भी आप सभी को याद रखना है। डिस्कस करेंगे इसके बारे में। तो भारत की आज़ादी के 75 साल पूरे होने के उपलक्ष्य में अमृत उत्सव की थीम को ध्यान में रखते हुए केंद्र सरकार ने मुगल गार्डन का नाम बदलकर अमृत उद्यान कर दिया है। राष्ट्रपति भवन में उद्यानों की समृद्ध विविधता है, जिनमें से आपको याद रखना है east lawn, central lawn, long garden और सर्कुलर गार्डन। ये सभी आपको कहाँ देखने को मिलेंगे? राष्ट्रपति भवन, नई दिल्ली। आगे डिस्कस कर लेते हैं पूर्व राष्ट्रपतियों, जिनमें शामिल हैं डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम और रामनाथ कोविंद के कार्यकाल के दौरान herbal first, herbal second, tactile garden, bonsai garden और आरोग्य वनम नाम के और भी गार्डन विकसित किए गए, जिसमें से आपको याद रखना है आरोग्य वनम, ये आपसे पूछा जा सकता है। आगे डिस्कस कर लेते हैं मुगल गार्डन के बारे में बेसिक इंफॉर्मेशन। मुगल गार्डन 1917 में एडविन लुटियंस द्वारा डिजाइन किया गया था। पूछा जा सकता है, सुर्खियों में है कि जो मुगल गार्डन है इसका डिजाइन किसने तैयार किया था, तो एडविन लुटियंस के द्वारा तैयार किया गया। 1928-29 में पहला पौधा यहाँ पर लगाया गया। राष्ट्रपति भवन की इमारत की तरह, जिसमें वास्तुकला की दो अलग-अलग शैलियाँ भारतीय और पश्चिमी हैं। लुटियंस ने बगीचों के लिए दो अलग-अलग बागबानी परंपराओं, मुगल शैली और अंग्रेजी फूलों के बगीचों को एक साथ ये लाए थे, यानी कि एक साथ इन्होंने लगाया है, डिजाइन किया है। आगे डिस्कस कर लेते हैं बदले गए नाम, लेटेस्ट करंट अफेयर।
आप सभी जानते हैं कि जो डब्ल्यू एच ओ है इसने मंकी पॉक्स का नाम बदलकर एम पॉक्स कर दिया है। झूलन गोस्वामी के नाम पर किस स्टेडियम में एक स्टैंड का नाम रखा गया है? Eden Gardens stadium. अब फ्रेंड्स ये कहाँ पर है? तो याद रखेंगे कोलकाता, पश्चिम बंगाल। दौलताबाद जो किला है ये कहाँ पर आता है? महाराष्ट्र में, और इसका नाम बदलकर देवगिरी कर दिया गया है। ग्रीनफील्ड हवाई अड्डे का नाम बदलकर हो गया है डोनी पोलो हवाई अड्डा। अब आप मुझे बताएंगे कि डोनी पोलो जो एयरपोर्ट है ये किस राज्य में है? Power system operation operation corporation limited का नाम बदलकर कर दिया गया है control of India limited. Habibganj railway station का नाम हो गया है रानी कमलापति रेलवे स्टेशन और ये है भोपाल, मध्य प्रदेश में। मिड डे मील योजना का नाम हो गया है फ्रेंड्स पीएम पोषण योजना और ये पॉइंट महत्वपूर्ण है, याद रखेंगे आप सभी। राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नया नाम कर दिया गया है मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार। इकाना स्टेडियम का नाम बदलकर अटल बिहारी वाजपेयी स्टेडियम कर दिया गया है। औरंगाबाद का नया नाम हो गया है संभाजी नगर। मोहाली हॉकी स्टेडियम का नया नाम है Balbir Singh senior hockey stadium. Howrah कालका मेल एक्सप्रेस का नया नाम है नेताजी एक्सप्रेस। अयोध्या हवाई अड्डा मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम हवाई अड्डा इसका नया नाम कर दिया गया है। तो फ्रेंड्स ये कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट हैं जिनके बारे में आप सभी को याद रखना है। अगर आप लोग पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे आप सभी को क्लास का जो नोटिफिकेशन है वो सबसे पहले मिल जाएगा। इस क्लास की जो पीडीएफ है वो बाद में आप सभी को टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। एग्जाम ऑर्बिट क्लासेस के नाम से भी टेलीग्राम चैनल आप टेलीग्राम पर जाकर सर्च कर सकते हैं और जिसने भी टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया है वो ज्वाइन कर लीजिएगा। अगला सवाल है कि देश की पहली हरित ऊर्जा आधारित सौर सौर पैनल फैक्ट्री कहाँ बनेगी? तो फ्रेंड्स यहाँ पर सोलर पैनल बनाए जाएंगे और ये देश की पहली फैक्ट्री होगी जो कि उत्तराखंड में बनेगी। याद रखेंगे महत्वपूर्ण है, देश की पहली फैक्ट्री है तो ये बनने वाली है उत्तराखंड में। और उत्तराखंड में एक जगह है रुद्रपुर, यहाँ पर ही इस फैक्ट्री का निर्माण किया जाएगा। फैक्ट्री कौन बना रहा है, किसने घोषणा की है? तो ल्यूमिनस पावर टेक्नोलॉजी ने इसकी घोषणा की है। और यह अत्याधुनिक सुविधा उच्च गुणवत्ता वाले सौर पैनलों को डिजाइन और उत्पादन करने के लिए नवीनतम तकनीकी से लैस होगी, जिसका उपयोग आवासीय और व्यावसायिक दोनों अनुप्रयोगों के लिए किया जाएगा। तो यहाँ पर क्या बनने वाले हैं? सोलर पैनल बनाए जाएंगे। अब डिस्कस कर लेते हैं उत्तराखंड के बारे में। तो मैप में आप सभी उत्तराखंड की लोकेशन देख सकते हैं। उत्तराखंड की अंतर्राष्ट्रीय सीमा किसके साथ लगती है? चाइना और नेपाल के साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाता है उत्तराखंड। मैप में भी आप सभी समझ सकते हैं, ये है उत्तराखंड फ्रेंड्स।
उत्तराखंड की राजधानियों की अगर बात की जाए तो देहरादून यहाँ की शीतकालीन राजधानी है, जबकि गैरसैंण यहाँ की ग्रीष्मकालीन राजधानी है। उत्तराखंड के वर्तमान में मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी हैं। राज्यपाल यहाँ के गुरमीत सिंह हैं। निर्वाचन सीटों में अगर बात की जाए तो लोकसभा सीटें पाँच हैं, राज्यसभा सीटें तीन हैं और विधानसभा सीटें सेवेंटी वन हैं। यहाँ की प्रमुख नदियाँ हैं अलकनंदा, भागीरथी, गंगा, यमुना, धौली गंगा और रामगंगा। और फ्रेंड्स याद रखेंगे, रामगंगा नेशनल पार्क भी कहाँ पर आता है तो उत्तराखंड में। बुग्याल याद रखेंगे, यहाँ पर जो घास के मैदान पाए जाते हैं जिन्हें हम बुग्याल कहते हैं। प्रमुख दर्रे हैं यहाँ के लिपुलेख दर्रा और माना दर्रा। अगला सवाल है कि संयुक्त राष्ट्र महासभा के सतहत्तरवें सत्र के अध्यक्ष कौन हैं? तो इनके सतहत्तरवें सत्र के जो अध्यक्ष हैं इनका नाम आप सभी अच्छे से याद कर लेंगे, साबा कोरोसी। फ्रेंड्स ये नाम इसलिए सुर्खियों में है क्योंकि ये समय भारत की यात्रा पर आए हुए हैं, तो आगामी परीक्षा में आपको यहाँ से क्वेश्चन जरूर देखने को मिल जाएगा। तो संयुक्त राष्ट्र महासभा के सतहत्तरवें सत्र के अध्यक्ष कौन है? साबा कोरोसी। साथ ही में नेक्स्ट नाम आप देख पा रहे होंगे रुचिरा कंबोज। याद होगा आप सभी को कि संयुक्त राष्ट्र में भारत की स्थायी प्रतिनिधि कौन है, तो इनका नाम है रुचिरा कंबोज। आगे डिस्कस कर लेते हैं। तो देखिए ये तीन दिव, तीन दिन की भारत की यात्रा पर आए हुए हैं। वहीं आपको एक नाम और याद रखना है, विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता कौन है वर्तमान में, तो इनका नाम है अरविंद बागची और विदेश मंत्री हैं डॉक्टर एस जयशंकर, जिन्हें आप सभी पिक में देख सकते हैं, और ये है साबा कुरोसी। आगे डिस्कस कर लेते हैं संयुक्त राष्ट्र महासभा के बारे में। संयुक्त राष्ट्र का मुख्य अंग नीति निर्माण और प्रतिनिधि अंग है। फ्रेंड्स याद रखेंगे ये यूएन का एक प्रमुख अंग है। आप सभी जानते हैं कि यूएन के छह अंग हैं और छह अंगों में से एक है संयुक्त राष्ट्र महासभा। यह संयुक्त राष्ट्र के मुख्य विचार विमर्श, नीति निर्माण और प्रतिनिधि अंग के रूप में कार्य करता है। इसकी शक्तियां, संरचना, कार्य और प्रक्रिया संयुक्त राष्ट्र चार्टर के अध्याय फोर में निर्धारित की गई हैं। अब देखिए संयुक्त राष्ट्र महासभा के बारे में एक पॉइंट आप सभी को यहाँ पर याद रखना है कि जो संयुक्त राष्ट्र महासभा है ये सुरक्षा परिषद में गैर स्थायी सदस्यों की नियुक्ति करता है। अब मैं आपसे पूछ सकती हूँ, आप बताएंगे मुझे कमेंट्स बॉक्स में कि गैर स्थायी सदस्यों की संख्या कितनी है सुरक्षा परिषद में। इसका आंसर आपको देना है कमेंट्स बॉक्स में। आगे डिस्कस करेंगे। अगला सवाल है कि 28 जनवरी 2022 को देश भर में महान स्वतंत्रता सेनानी लाला लाजपत राय की कौन सी जयंती मनाई गई? तो फ्रेंड्स लाला लाजपत राय की एक सौ सत्तावनवीं जयंती मनाई गई है। फ्रेंड्स इनके बारे में याद रखेंगे कि मेरे शरीर पर पड़ी एक एक चोट ब्रिटिश साम्राज्य के ताबूत की कील बनेगी। याद होगा आप सभी को, साइमन कमीशन का विरोध करते समय जो लाठी चार्ज हुआ था उसमें लाला लाजपत राय बुरी तरह से घायल हो गए थे, तभी इनके द्वारा यह कहा गया था। तो आइए डिस्कस कर लेते हैं इनके बारे में। तो लाला लाजपत राय का जो जन्म है वो 28 जनवरी 1865 पंजाब में हुआ था। फ्रेंड्स, इनके, इन्हें अन्य नामों से भी जाना जाता है, जिसमें पंजाब केसरी याद रखेंगे और लाइन ऑफ पंजाब। लाला लाजपत राय महाराष्ट्र के बाल गंगाधर तिलक तथा बंगाल के बिपिन चंद्र पाल के साथ लाल बाल पाल का नामक त्रिमूर्ति के सदस्य हैं। ये बहुत पूछा जाता है, लाल बाल पाल। आगे डिस्कस करेंगे राजनीति और सामाजिक योगदान लाला लाजपत राय जी का। 1917 में Home Rule League of America New York की इन्होंने स्थापना की थी न्यूयॉर्क में। 1920 में कलकत्ता में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के विशेष अधिवेशन की इन्होंने अध्यक्षता की। 1920 में ही इन्होंने अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष भी ये चुने गए थे। 1928 में साइमन कमीशन के खिलाफ विधानमंडल में प्रस्ताव पेश किया। 1921 में सर्वेंट ऑफ सोसाइटी की स्थापना की। ये पॉइंट आप सभी को याद करना है। अठारह सौ चौरानवे में पंजाब नेशनल बैंक के सह संस्थापक के रूप में इन्होंने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तीसरा Interpol young global police leaders programme कहाँ पर शुरू हुआ है? तो फ्रेंड्स, इसकी जो मेज़बानी है ना वो भारत कर रहा है इस बार, और इसका आयोजन हो रहा है नई दिल्ली में। आइए डिस्कस कर लेते हैं इसके बारे में। तो सबसे पहले आप सभी इसका, इसकी थीम याद रखेंगे। तो इसकी थीम है trust. Young global police leaders programme 25 January से 2 फरवरी 2023 तक चलेगा। कहाँ पर? नई दिल्ली में। कौन सा संस्करण है? तीसरा संस्करण है, जिसमें 44 देशों के 60 प्रतिभागी हिस्सा ले रहे हैं। इस कार्यक्रम का जो प्रमुख उद्देश्य है सार्वजनिक पुलिस के साथ साथ अंतर्राष्ट्रीय पुलिस बलों के बीच विश्वास पैदा करना। इसका आयोजन केंद्रीय जांच ब्यूरो यानी कि सीबीआई के द्वारा किया जा रहा है। अब डिस्कस करेंगे अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक पुलिस संगठन यानी कि इंटरपोल के बारे में। तो देखिए, इंटरपोल की जो स्थापना है वो 1923 में दुनिया भर में आपराधिक जांच को सुविधाजनक बनाने के उद्देश्य से की गई। इंटरपोल में भारत सहित एक सौ पंचानवे देश शामिल है। ये आंकड़ा आप सभी को याद रखना है। भारत में केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो यानी कि सीबीआई इंटरपोल की सहयोगी एजेंसी है। इसका जो मुख्यालय है वेरी इंपॉर्टेंट है, लियोन फ्रांस में है और अध्यक्ष इसके वर्तमान में अहमद नासिर अल राहिसी हैं। तो इसका जो मुख्यालय है, हेडक्वार्टर है, ये आप सभी अच्छे से याद कर लेंगे।
खादी उत्सव 23 का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? तो जो खादी उत्सव है ये मनाया जा रहा है मुंबई, महाराष्ट्र में। डिस्कस करेंगे इस उत्सव के बारे में। तो खादी ग्रामोद्योग आयोग के अध्यक्ष वर्तमान में कौन है? मनोज कुमार ने खादी उत्सव 23 का उद्घाटन किया 27 जनवरी से 24 फरवरी 2023 तक। ये मुंबई में चलेगा। आगे डिस्कस कर लेते हैं खादी और ग्रामोद्योग आयोग के बारे में, जिसे हम शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं के बी आई सी। खादी ग्रामोद्योग आयोग की जो स्थापना है वो उन्नीस सौ सत्तावन में खादी और ग्रामोद्योग आयोग के आयोग अधिनियम 1956 के तहत की गई। यह सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम मंत्रालय के अधीन है। यह ग्रामीण क्षेत्रों में खादी और अन्य ग्रामोद्योग के विकास के लिए योजनाओं, प्रचार, संगठन कार्यक्रमों के क्रियान्वयन के अन्य एजेंसियों के साथ साथ जिम्मेदार है। और उसके जो वर्तमान में अध्यक्ष हैं वो है मनोज कुमार। अगला सवाल है कि तीसरा वार्षिक ऑरेंज फेस्टिवल 2023 कहाँ मनाया गया? तो फ्रेंड्स, ऑरेंज यानी कि संतरों का जो उत्सव है ये मनाते हैं नागालैंड में। याद रखेंगे आप सभी, इसका जो आयोजन है नागालैंड के रसोमा गांव में किया जाता है। दो दिवसीय ये फेस्टिवल होता है जो कि संतरे की खेती को लेकर संबंधित है। आगे डिस्कस कर लेते हैं कुछ महत्वपूर्ण फेस्टिवल के बारे में। बोनालू उत्सव कहाँ मनाते हैं? तो ये तेलंगाना में मनाया जाता है। काला घोड़ा उत्सव मनाते हैं महाराष्ट्र में। बथुकम्बा का आयोजन तब तेलंगाना में होता है। हैरत उत्सव और ट्यूलिप फेस्टिवल तेलंगाना में मनाते हैं। पोइला बोईसाखा उत्सव पश्चिम बंगाल में मनाया जाता है। ऑस्ट्रेलियन ओपन 2023 पुरुष एकल का जो खिताब है ये किसने जीत लिया है? तो फ्रेंड्स, ऑस्ट्रेलियन ओपन 2023 पुरुष एकल का खिताब जीत लिया है नोवाक जोकोविच ने। डिस्कस कर लेते हैं इसी से संबंधित। तो देखिए, रिकॉर्ड दसवीं बार जीता है ग्रैंड स्लैम किसने? नोवाक जोकोविच ने। सबसे ज्यादा ग्रैंड स्लैम जीतने वाले राफेल नडाल की इन्होंने बराबरी कर ली है। राफेल नडाल का संबंध किस देश से है? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे ये स्पेन के खिलाड़ी हैं। वहीं बात की जाए महिला एकल का खिताब किसने जीता है? तो महिला एकल का खिताब बेलारूस की आर्यना, याद रखेंगे क्योंकि ये इनका पहला खिताब है जो कि इन्होंने जीत लिया है महिला एकल ऑस्ट्रेलियन ओपन। अगला सवाल है कि प्रकृति और पक्षी उत्सव के सातवें संस्करण की मेजबानी कौन करने वाला है? तो फ्रेंड्स ये जो सातवां उत्सव है ये मनेगा कहाँ पर? उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश इसका आयोजन करेगा और ये एक से तीन फरवरी तक महोबा जिले के विजय सागर पक्षी अभ्यारण्य में आयोजित किया जाएगा। अब यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है कि विजय सागर पक्षी अभ्यारण्य किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? तो आप याद रखेंगे ये उत्तर प्रदेश में आता है। अगला सवाल है कि प्रवासियों का पहला सर्वेक्षण कहाँ शुरू हुआ? तो प्रवासियों का जो पहला सर्वेक्षण है इसकी शुरुआत हो गई है झारखंड में।
नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि शुरुआत में मैंने आपसे पूछा था, इसका सही आंसर है चेक गणराज्य के नए प्रेसिडेंट बन गए हैं पेट्रे पावेल, जिन्हें आप सभी पिक में देख सकते हैं। चेक गणराज्य की लोकेशन आप सभी देख सकते हैं, ये यूरोप महाद्वीप में स्थित एक छोटा सा देश है। चेक गणराज्य के वर्तमान में प्रधानमंत्री पेट फियाला हैं। यहाँ की राजधानी प्राग है और मुद्रा को कहते हैं चेक कोरुना। याद रखना है ये कहाँ पर है, यूरोप महाद्वीप में। अब डिस्कस कर लेते हैं टॉप टेन स्टैटिक जी के क्वेश्चन। अभिज्ञान शकुंतलम के लेखक कौन है? कालिदास। हीराकुंड बांध किस नदी पर बनाया गया है? महानदी पर। भगवान बुद्ध द्वारा सारनाथ में दिया गया पहला प्रवचन बौद्ध धर्म में क्या कहलाता है? धर्म चक्र प्रवर्तन। यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ पर है? पेरिस, फ्रांस में। देवधर ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? क्रिकेट से। गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से भारत कब लौटे? 9 जनवरी 1915 में। अरावली पर्वतमाला की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? गुरु शिखर। नाथुला दर्रा किस राज्य में स्थित है? सिक्किम में। शांति निकेतन की स्थापना किसने की थी? रविंद्रनाथ टैगोर ने। अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार किस वर्ष शुरू हुआ था? उन्नीस सौ उनहत्तर में। पिछले क्लास में आपसे जो क्वेश्चन पूछे गए थे उनके आंसर देख लेते हैं। भारत और किस देश की सेनाओं के बीच संयुक्त अभ्यास साइक्लोन फर्स्ट हुआ है? मिस्र की सेना के साथ। हाल ही में किस राज्य में एक दुर्लभ कम ऊंचाई वाले बेसाल्ट पठार की खोज की गई? महाराष्ट्र में। भारत में वोट देने और निर्वाचित होने का अधिकार कैसा अधिकार है? संवैधानिक अधिकार। भारत के संविधान के तहत निम्नलिखित में से कौन सा एक मौलिक कर्तव्य नहीं है? तो सार्वजनिक चुनावों में मतदान का मतदान करना। अब आप सभी के लिए कुछ सवाल हैं जिनके आंसर आपको देने हैं कमेंट्स बॉक्स में। पहला सवाल है कि भारत की कौन सी फिल्म ऑस्कर 2023 में डॉक्यूमेंट्री शॉर्ट सब्जेक्ट कैटेगरी में नॉमिनेट हुई है? नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सा देश मंगल ग्रह के अभियानों के लिए परमाणु इंजन का परीक्षण करेगा? निम्नलिखित में से कौन मोतीलाल नेहरू के साथ स्वराज पार्टी के सह संस्थापक थे? अगला सवाल है कि सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में भारत के पहले डाकघर की स्थापना निम्नलिखित में से किसने की थी? तो फ्रेंड्स, इन सभी के आंसर आपको देने हैं कमेंट्स बॉक्स में। आज का ये सेशन आप सभी को कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर क्लास अच्छी लगी हो तो क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।